फ्रेंड्स राइट इन्फॉर्मेशन के साथ तो रियल वीडियो लेके आऊँ। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपको इस टाइप से एक SBI का ATM Card मिलता है, यानी New ATM Card आपको मिलता है, और अगर आप सोच रहे हो कि इस एटीएम का पिन कैसे बनाएं, मेरे को एटीएम जाना होगा या ब्रांच जाके बनाना होगा या कैसे मैं बना सकता हूँ, तो फ्रेंड्स मैं आपके लिए हाल लेके आया हूँ। क्योंकि देखिए इस टाइप से अगर आपका New ATM Card मिलता है तो आप घर बैठे ही आपका एटीएम का पिन बना सकते हो। तो आप कैसे बना सकते हो, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस बताऊँगा, जिस प्रोसेस को फॉलो करके आप आपका एटीएम का पिन घर बैठे ही बना सकते हो। तो फ्रेंड्स चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को फास्ट टू लास्ट तक देखिए, क्योंकि अगर कोई भी स्टेप छूट जाएगा तो आपका पिन जनरेट नहीं होगा, तो इसीलिए आपको वीडियो फुल देखना है। तो फ्रेंड्स चलिए आज का जो वीडियो वीडियो की स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स New ATM का पिन बनाने के लिए आपको इस वेबसाइट में आना होगा। तो इस वेबसाइट का Direct Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसमें क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हो। तो फ्रेंड्स इस वेबसाइट में आने के बाद आप देख सकते हो यूज़र नेम, पासवर्ड और जो कैप्चा है, कैप्चा देके आपको लॉगिन करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपके पास यूज़र आईडी या पासवर्ड नहीं है तो आपको new user register here active इस ऑप्शन में क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद जो भी डिटेल्स वगैरह मांगा जाता है सब कुछ आपको देके आपका यूज़र नेम और पासवर्ड बना लेना है। तो फ्रेंड्स पहले आप देख लीजिए कि कैसे एटीएम का पिन जनरेट किया जाता है। तो इसको करने के लिए तो पहले यूज़र नेम इधर आपको एंटर करना होगा, फिर पासवर्ड एंटर करना होगा, फिर जो कैप्चा है कैप्चा आपको एंटर करके लॉगिन करना होगा। तो फ्रेंड्स मैं फटाफट से ये सब एंटर कर देता हूँ। तो एंटर करने के बाद देखिए मैं एंटर कर दिया। तो एंटर करने के बाद जो लॉगिन का ऑप्शन है इस ऑप्शन में क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा और इधर आप देख सकते हो सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन, तो आपका आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। अगर आता है तो आपका mobile पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इधर एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं ओटीपी एंटर कर दिया, फिर सबमिट कर दिया। तो सबमिट करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाता है और इसमें आपका अकाउंट का सब कुछ डिटेल्स देखने के लिए मिलता है। तो फ्रेंड्स ये जो अकाउंट है ये योनो का अकाउंट है। तो मैं आपको बैलेंस चेक करके दिखा दिया कि जीरो बैलेंस है, आप देख सकते हो। तो हम लोग को जाना होगा इस सर्विस का ऑप्शन में। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा और इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऊपर आप देख सकते हो ATM Card सर्विस। तो ATM Card सर्विस में आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप से आपको इंटरफेस शो हो जाएगा, आप देख सकते हो इस टाइप से इंटरफेस शो होगा। और इसमें आप देख सकते हो एक ऑप्शन है आपको ATM pin generation और New ATM Card एक्टिवेशन। तो हम लोग क्या करेंगे, जो ATM pin generation का ऑप्शन है तो इसमें हम लोग क्लिक करेंगे। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो इसमें से कोई भी ऑप्शन एक चूज़ कर लेना है। तो मैं फर्स्ट वाला ऑप्शन ही चूज़ करूंगा जो यूजिंग वन टाइम पासवर्ड। तो इसमें क्लिक करने के बाद मेरा जो मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को इधर एंटर कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं फटाफट से ओटीपी इधर एंटर कर रहा हूँ। तो एंटर करने के बाद फिर इधर आपको सबमिट कर देना है। तो जब आप सबमिट करेंगे तो सबमिट करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो इसमें से आपका जो अकाउंट है, अकाउंट इधर सेलेक्ट कर लेना। तो सिलेक्ट करने के बाद फिर आपको कंटिन्यू कर देना है। तो जब आप कंटिन्यू करेंगे फिर आपका जो ATM Card है तो ATM Card नंबर इधर शो हो जाएगा। तो आप किस ATM Card के लिए पिन जनरेट करना चाहते हो तो उसको सिलेक्ट करना है। तो इधर तो एक ही ATM Card है, तो आपका अकाउंट में तीन चार पाँच इस टाइप से एक ATM Card हो सकता है। तो आप नंबर देख के आपको सिलेक्ट करके फिर आपको कंटिन्यू कर देना है। तो कंटिन्यू करने के बाद इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो इसमें बोला जा रहा है कि आपका जो एटीएम पिन बनेगा तो उसका फर्स्ट टू डिजिट आपको खुद से टाइप करना है, वो आपका चॉइस के अनुसार हो सकता है, जो भी आप देना चाहते हो। तो आप दो यानी फर्स्ट टू डिजिट आप इधर एंटर कर दीजिए और टू डिजिट आपका मोबाइल में आएगा। फिर उस टू डिजिट को फिर से आपको चार डिजिट मिला के आपको एंटर करना है। तो फ्रेंड्स मैं फर्स्ट टू डिजिट आपने चॉइस के अनुसार मैंने इधर टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद फिर सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद जो मोबाइल नंबर है आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर, तो उसमें और जो लास्ट टू डिजिट है वो आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, इधर आपने जो फर्स्ट टू डिजिट टाइप किया था अपने चॉइस के अनुसार उस टू डिजिट को और जो मोबाइल में आ चुका है टू डिजिट, वो टू डिजिट आपको मिलाकर फोर डिजिट इधर आपको टाइप कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं फोर डिजिट इधर टाइप कर दिया। तो टाइप करने के बाद फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जब आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका ये सबमिट हो जाएगा और आपका पिन जनरेट यानी जो पिन आपने बनाया है वो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, new ATM pin number has been updated successfully, यानी आपने जो फर्स्ट टू डिजिट दिया था और जो मोबाइल में टू डिजिट आया था वही आपका एटीएम पिन बन गया है। तो इसी तरह ही आप घर बैठे आपका एटीएम का पिन आप बना सकते हो, जो कि बहुत ही आसान तरीका है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो इस वीडियो रिलेटेड अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। और फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके से आप SBI का किसी भी ATM Card का आप पिन जनरेट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है तो आपको न्यू रजिस्टर जो ऑप्शन है उसमें जाके आपका डिटेल्स वगैरह देके आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड बना लेना है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, thank you.